है आपका चार बज के छप्पन मिनट अपराह्न से पाँच बजकर बत्तीस मिनट अपराह्न के बीच का समय एक घंटे का कौन सा भाग होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो आप सभी को ध्यान है, एक जो घंटा होता है उसमें कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट आपके होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं, घड़ी में आपका चार बज के छप्पन मिनट हुआ, उसके बाद में पाँच बज के बत्तीस मिनट हुआ। तो यहाँ पर अगर हम पाँच बजाते हैं तो आपका जो टाइम है उसमें कितना मिनट होगा, चार मिनट हो जाएगा जब घड़ी में पाँच बज जाएगा, क्योंकि छप्पन में हमने चार जोड़ा तो साठ हो गया और साठ मिनट पे आपका एक घंटा हो जाता है। इसी प्रकार इधर आपके बत्तीस मिनट है तो बत्तीस यहाँ से हम ले लेंगे और चार हमने यहाँ से लिया। इन दोनों के बीच में हमें टाइम निकालना है, कितना टाइम है, तो छत्तीस मिनट का टाइम है। कितना मिनट का टाइम है, छत्तीस मिनट का टाइम है। और ये आपसे पूछा गया है एक घंटे का कौन सा भाग है, तो जो छत्तीस मिनट है उसमें हम सिंपल सा कितने का भाग देंगे, साठ का भाग देंगे। तो आपको बारह का पहाड़ा आता है तो बारह से बारह तिया छत्तीस कट जाएगा और बारह पंजे साठ कट जाएगा। तो कौन सा भाग हो जाएगा, तीन बटा पांचवा भाग हो जाएगा एक घंटे का। चार बज के छप्पन मिनट और पाँच बज के बत्तीस मिनट का समय, जो कि हमें ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी हमारा दिए गए क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। क्वेश्चन है आपका, एक आदमी के चित्र की ओर देखते हुए हर्ष नाम का जो व्यक्ति है वो कह रहा है कि जो चित्र में जो आदमी है उसकी माता मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है, मेरे कोई भाई बहन नहीं है। हर्ष किसके चित्र की ओर देख रहा है, उसके पुत्र के, उसके चाचा की, उसके चचेरे भाई की या उसके भतीजे की। तो ये आपको बताना है चारों ऑप्शन में से कौन सा आंसर होगा। तो इसे सीक्वेंस वाइज हम लिखते हैं। तो यहाँ पर एक फ़ोटो लगी हुई है आदमी की, उसको कौन देख रहा है, उसको आपका हर्ष देख रहा है और बोल रहा है। क्या बोल रहा है, उसकी माता, मतलब उसकी जो माता है जो कि फ़ोटो के अंदर लगी हुई है, आदमी की फोटो उसकी माता की बात हो रही है, मेरे पिता के पुत्र की पत्नी है। हर्ष का जो पिता है, हर्ष का यहाँ पर पिता हम बना लेते हैं, हर्ष का पिता के पुत्र की पत्नी है। तो हर्ष के जो पिता है उसकी पत्नी है और आगे कहा गया है मेरे कोई भाई बहन नहीं है। तो हर्ष इसका इकलौता बेटा है और इसकी पत्नी कौन है? इसकी पत्नी ये माता है जो कि फोटो के अंदर है जो लगी हुई है, उसकी जो माता है वो हर्ष की क्या है? वो उसकी पत्नी है। तो हर्ष किसके चित्र की ओर देख रहा है? तो यहाँ पर ये आदमी का चित्र है, मतलब किसी पुरुष का ही चित्र होगा। तो ये हर्ष का क्या हो जाएगा? क्योंकि इसकी माता इसकी पत्नी है, तो पत्नी से जो उत्पन्न पुत्र होता है वो हर्ष का भी पुत्र हो जाएगा। तो वह उसके पुत्र की जो फोटो है, चित्र है, उसे देख रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका find the missing number A. तो यहाँ पर आपको एक डायग्राम गिवन है जिसे हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। इसमें आपका एक नंबर यहाँ पर मिसिंग है, ये वाला नंबर आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो इसे हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। तो इसके अलग-अलग पार्ट को हमें अलग-अलग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो ये आपका पार्ट नंबर फर्स्ट हो गया, ये पार्ट नंबर टू हो गया, ये आपका पार्ट नंबर थ्री हो गया और ये पार्ट नंबर फोर हो गया। तो सबसे पहले हमें पार्ट नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। तो आउटर में आपके पाँच और पाँच लिखा गया है और बीच में आपका जीरो लिखा गया है। अगर हम पाँच में से पाँच को माइनस कर देते हैं तो आपको कितना प्राप्त होगा? जीरो आपको प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार ही आगे हम बात करें, सात और तीन लिखा गया है और बीच में आपका चौंसठ लिखा गया है। तो सात में से हमें तीन को माइनस कर देते हैं तो कितना प्राप्त हो जाएगा? चार प्राप्त हो जाएगा। लेकिन आपको प्राप्त कितना करना है? चौंसठ आपको प्राप्त करना है। तो चार का अगर हम क्यूब करें तो चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। सिमिलरली बात करें हमें थर्ड नंबर डायग्राम की हम बात करें तो इसमें हम क्या करेंगे, आठ में से हमें दो को घटाएंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा? छः आपको प्राप्त हो जाएगा। और ये छः का क्यूब करेंगे तो कितना प्राप्त होगा? दो सौ सोलह आपको प्राप्त हो जाएगा।
आगे हम बात करें, ग्यारह में से हमें आठ को घटाएंगे तो कितना प्राप्त होगा? आपको तीन प्राप्त होगा और तीन का क्यूब कितना होता है? सत्ताईस आपका होता है। मतलब ये आउटर की दोनों संख्याओं को हमने माइनस किया और जो संख्या हमें प्राप्त हुई उसका हमने क्यूब किया तो बीच वाली संख्याएं हमें प्राप्त हो गई और इस प्रकार से क्वेश्चन चिन्ह का मान हमारा 216 आ गया और ये आपको ऑप्शन नंबर ए में गिवन है। तो दिए गए क्वेश्चन का हमारा ए आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, एक शहर की जनसंख्या हर सात वर्ष में दुगनी हो जाती है। यदि 2009 में जनसंख्या बारह हजार चार सौ तिरासी है तो किस वर्ष तक जनसंख्या उनपचास हजार नौ सौ बत्तीस की वृद्धि हो जाएगी? ये आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो सबसे पहले आपने देखा जो आपका 2009 है इसमें जनसंख्या कितनी है? बारह हजार चार सौ तिरासी है। तो सात साल बाद हमें जाना है तो 2009 में हमने सात जुड़ा तो 2016 पर पहुंच गए तो बारह हजार चार सौ तिरासी का हमें डबल करेंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा? तीन दूनी छः, आठ दूनी सोलह का छः हासिल एक, चार दूनी आठ और एक नौ, दो दूनी चार और दो एकम दो, तो आपको चौबीस हजार नौ सौ छियासठ जनसंख्या प्राप्त हो जाएगी। तो आगे हम देखते हैं, हमें उनपचास हजार नौ सौ बत्तीस तक जाना है। तो 2016 में हमने वापस से सात जोड़ा तो हम 2023 पर पहुंच गए और 23 में वापस से जो आपकी जनसंख्या है चौबीस हजार नौ सौ छियासठ, इसका दुगना हम कर देंगे तो छः दूनी बारह का दो हासिल एक, छः दूनी बारह और एक तेरह का तीन हासिल एक, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस हासिल एक, चार दूनी आठ और एक नौ हो जाएगा। उसके बाद में दो दूनी चार हो जाएगा। 2023 में उनपचास हजार नौ सौ बत्तीस आपकी जनसंख्या हो जाएगी और यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। है आपका भिलाई, दुर्गापुरी, बोकारो। तो आगे कौन सा शहर आएगा ये आपको फाइंड आउट करना है। बड़ौदा आएगा, चंडीगढ़ आएगा, चेन्नई आएगा या राउरकेला आएगा। तो कौन सा शहर आएगा? तो आप सभी जानते हैं भिलाई, दुर्गापुरी और बोकारो ये तीनों ही स्टील के कारखाने हैं। यहाँ पर स्टील का प्रोडक्शन किया जाता है। स्टील के यहाँ पर ये कारखाने हैं। तो कारखाने हैं तो बड़ौदा में आपका कारखाना है, नहीं है। चेन्नई में आपका कारखाना है, नहीं है। चंडीगढ़ में आपका स्टील कारखाना है, नहीं है। जबकि राउरकेला में आपका स्टील का कारखाना है। तो ये बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएगा।